आज का अपना विषय है सरसों के तेल से ज्योतिषीय एवं वास्तु संबंधी क्या लाभ होते हैं। किस तरह से हम सरसों के तेल का प्रयोग करें कि हमें हमारे जीवन में से दुखों को दूर करने और सुख प्राप्त करने का अवसर मिले। आप ये सोच रहे होंगे कि ये छोटा सा जो काम है, यह कैसे दुख दूर करेगा और सुख में वृद्धि करेगा। आज मैं आपको इसी के संबंध में बताने जा रहा हूँ, लेकिन उसके पहले आपसे केवल इतना ही कहना है कि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है आप अवश्य कीजिएगा, पूरा सुनिएगा, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। चलो, हम बात कर रहे थे सरसों के तेल से दुख और सुख, दुख दूर करना, सुख प्राप्त करना। अब इसमें हम आपको सबसे पहली जो बात बताने जा रहे हैं वह यह है कि यदि आप पर ढैया शनि महाराज की चल रही है, साढ़े साती चल रही है या महादशा चल रही है, या आपको मालूम हुआ कि कुंडली के किसी ऐसे भाव में shani grah बैठे हुए हैं कि जहाँ से आप तकलीफ या दुख अपने जीवन में पा रहे हैं, तो इसका एक सबसे सरल उपाय यह है कि शनिवार को आप एक स्टील की कटोरी में, लोहे की कटोरी में थोड़ा सा सरसों का तेल लें और उसमें अपना मुंह देखें, आपका चेहरा उसमें दिखाई देगा और उस तेल को शनि महाराज के मंदिर में चढ़ाकर आ जाए। shani dev की मूर्ति पर चढ़ा सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। आप शनि महाराज के वह तेल चढ़ाकर आ जाए। आप देखिएगा कि कुछ शनिवार आप ऐसा करते हैं तो आपको बेहद फायदा होगा। दूसरा काम जो आप सरसों के तेल से कर सकते हैं कि वह यह है कि आप शनिवार को सरसों के तेल में पूड़ी निकलवाएं। कढ़ाई में सरसों का तेल डालें और कुछ पूड़ियाँ निकलवाएं और वो पूड़ियाँ आप गरीबों में, जो गरीब लोग हैं, भिखारी लोग हैं, उनमें बांट कर आए। अगला जो उपाय है वह ये है कि शनिवार की शाम को आप पीपल वृक्ष के पास जाएं लेकिन ध्यान रहे कि सूर्य अस्त नहीं होना चाहिए और सरसों के तेल का दीपक वहाँ लगाकर नौ परिक्रमा करे और हर परिक्रमा में ओम नमो भगवते वासुदेवाय बोले। आप देखिएगा कि दो या तीन शनिवार ऐसा अगर आप करते हैं तो बहुत ही अनुकूल फायदे आपके जीवन में आपको देखने को मिलेंगे। अब मैं कुछ वास्तु से संबंधित बात बताने जा रहा हूं। पहली बात तो इसमें यह है कि सरसों के तेल का दीपक आप साय समय लगाएं और उस दीपक को अपने घर के पश्चिम कोने में रख दें। वापस सुन लीजिएगा कि आप सरसों के तेल का दीपक शाम के वक्त लगाएं और उसे <clears throat> पश्चिम दिशा में रखें। इससे आपके घर में अगर कोई जाने अनजाने वास्तु दोष है जो कि बिना तोड़ फोड़ के दूर नहीं हो सकता है, तो वो वास्तु दोष भी दूर हो जाएगा और जीवन में सुख समृद्धि बढ़े। उसके बाद मैं आपको दूसरा जो उपाय बताने जा रहा हूं वह यह है कि सुबह जब आप स्नान करते हैं तो स्नान करने के बाद में आप दो दीपक सरसों के तेल के बनाएं और उन दोनों दीपकों को आप अपने मेन गेट के दोनों तरफ रख कर आए। दोनों तरफ यानी कि मेन गेट के राइट हैंड साइड में, मेन गेट के लेफ्ट हैंड साइड में। इससे आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और बुरे ग्रह यदि आपके परिवार पर चल रहे हैं तो उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। शनिवार को दक्षिण दिशा में मुंह करके आप हनुमान जी के चित्र के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाए, यह भी बहुत शुभ माना जाता है। मैं पुनः आपको बता ही देता हूं कि शनिवार के दिन आप दक्षिण दिशा में मुंह करके यदि हनुमान जी के चित्र के सामने दीपक जलाते हैं तो यह भी बहुत शुभ होता है और उससे दुखों का अंत होता है। तो इस तरह से मैंने आपको ज्योतिषीय और वास्तु से संबंधित सरसों के तेल के कुछ उपाय बताए। मुझे उम्मीद है कि आप इनमें से अगर आपको आवश्यकता है तो आप इनमें से कुछ या सभी को अपनाएंगे। लेकिन ध्यान रहे कि ये जो जितनी भी बातें होती है भाई, आप मान कर चलिए ये हम अपने सनातन धर्म के ग्रंथों से, जो विद्वान पुरुष होते हैं उनके वचनों से हम शोध करके लेते हैं और वही चीज़ आपके बीच में विसर्जित करते हैं। हमारा भी विश्वास है और आप भी अगर इनके ऊपर श्रद्धा और विश्वास रखेंगे तो हमें इनका फायदा होगा। लेकिन जो व्यक्ति इसमें तर्क वितर्क करता है तो भैया तर्क वितर्क करने से मुझे नहीं लगता है कि कोई फ़ायदा होगा। फ़ायदे की जगह है, हो सकता है कि आपको कोई नुकसान हो। जय श्री कृष्ण।